ओम सान्ती आज 12 फरवरी 2021 की मुल्ली में बाबा ने कहा मीठे बच्चे तुम्हे कमाई का बहुत सौक होना चाहिए इस पड़ाई में ही कमाई है प्रस्न है आज का ग्यान के बिगर कौनसी खुसी की बात भी विग्न रूप बन जाती है उत्तर है सकसातकार होना यह है तो कुसी की बात लेकिन अगर यथार्त रूप से ग्यान नहीं है तो औरी मून जाते हैं समझो किसी को बाप का सकसातकार हुआ, बिंदु देखा, तो क्या समझेंगे और ही मुझेंगे, इसलिए ग्यान के बिगर सकसातकार से कोई भी फाइदा नहीं, इसमें और ही माया के विगन पढ़ने लगते हैं, कईयों को सकसातकार का उल्टा नसा भी चड़ जाता है, आज क सुनते मुर्ली विस्तार से, ओम सांती, मिठे मिठे रुवानी बच्चों ने गीत सुना, नयों ने भी सुना, पुरानों ने भी सुना, कुमारों ने भी सुना, कि यह पाड़ साला है, पाड़ साला में कोई न कोई तकदीर बनाई जाती है, वहां तो अनिक प्रकार की तक तकदीर को M object कहा जाता है तकदीर बनाने भिगर पार साला में क्या पड़ेंगे अब यहां बच्चे जानते हैं कि हम भी तकदीर बनाकर आए हैं नई दुनिया के लिए अपना राज्य भाग्य लेने आए हैं यह राज्योग है ही नई दुनिया के लिए वह है पुरानी दु दुनिया के लिए वह पुरानी दुनिया के लिए बैरिस्टर, इंजीनियर, सर्जन आदी बनते हैं वह बनते बनते अभी पुरानी दुनिया का तो टाइम बहुत थोड़ा रा है वह तो खत्म हो जाएंगे वह तकदीर है इस मृत्यू लोग के लिए यानि इस जन्नम के ल तुमारी ये पढ़ाई है नई दुनिया के लिए तुम नई दुनिया के लिए तकदीर बना कर आए हो नई दुनिया में तुमको राज्य भाग्य मिलेगा कौन पढ़ाते हैं बहत का बाप जिन से ही वर्सा पाना है जैसे डॉक्टर से डॉक्टरी का वर्सा पाते हैं वह हो जाता है इस जनम का वर्षा एक तो वर्षा मिलता है बाप से दूसरा वर्षा मिलता है अपनी पड़ाई का अच्छा फिर जब बुड़े होते हैं तब गुरु के पास जाते हैं क्या चाते हैं कहते हैं हमको सांती धाम में जाने की सिक्सा दो हमको सद्गती दो यहां से निका सांति धाम ले जाओ, अब बाप से वर्षा मिलता है, टीचर से भी वर्षा मिलता है, इस जनम के लिए, बाकी गुरु से कुछ भी मिलता नहीं, टीचर से पढ़ कर कुछ न कुछ वर्षा पाते हैं, टीचर बने, सुविंग का तो चाहिए न, बाप का वर्षा होते हुए भी पढ़ते हैं कि हम भी अपनी कमाई करें गुरु से तो कुछ भी कमाई होती नहीं हाँ कोई-कोई गीता आदी अच्छी रिती पढ़कर फिर गीता पर भासन आदी करते हैं यह सब है अल्पकाल सुक के लिए अब तो इस मृत्यू लोग में है थोड़ा समय पुरानी दुनिया खत्म होनी है तुम जानते हो हम नई दुनिया की तकदिर बनाने आए हैं यह पुरानी दुनिया खत्म होनी है बाप की वह अपनी मिलक्यत भी भस्म हो जाएगी हाथ फिर खाली हो जाएंगे अभी तो कमई चाहिए नई दुनिया के लिए, पुरानी दुनिया के मनुस्य तो वह करा नहीं सकेंगे, नई दुनिया के लिए कमई कराने वाला है सिव बाबा. यहां तुम नई दुनिया के लिए तकदीर बनाने आए हो वह बाप ही तुमारा बाप भी है, टीचर भी है, गुरू भी है और वह आते भी हैं संगम पर भविश्य के लिए कमाई करना सिखाते हैं अब इस पुरानी दुनिया में थोड़े रोज है यह दुनिया के मनुष्य नहीं जानते कहेंगे नई दुनिया फिर कब आएगी यह गपोड़ा मारने वाले हैं ऐसे समझने वाले भी बहुत है बाप कहेंगे नई दुनिया इस्तापन होती है बच्चा कहेगा यह गपोड़ा है तुम बच्चे समस्ते हो, नई दुनिया के लिए यह हमारा बाप, टीचर, सत्गुरु है, बाप आते ही हैं सांती दाम, सुक दाम में ले जाने, कोई तकदीर नहीं बनाते हैं, गोया कुछ भी समस्ते नहीं है, एकी घर में इस्त्री पड़ती है, पुरुस नहीं पड़ेग बच्चे पड़ेंगे, माबाप नहीं पड़ेंगे, ऐसे होता रहता है, सुरु में कुटुम के कुटुम आए, परंतु माया का तुफान लगने से, अस्रियवत सुननती, कथनती बाप को छोड़ चले गए, गाया हुआ भी है, अस्रियवत सुननती, बाप का बनेंगे, प माया, ड्रामा की ही बात हुई न, इस्तरि पुरुस एक दो को डाइवर्श देते हैं, बच्चे बाप को फारगती देते हैं, यहां तो वह नहीं है, यहां तो डाइवर्श दे न सके, बाप तो आए हैं बच्चों को सच्चे कमाई कराने, बाप थोड़े किसको खड़े मे डालेंगे बाप तो है ही पतित पावन रहम दिल बाप आकर दुख से लिबरेट करते हैं और गाइड बन साथ ले जाने वाला है ऐसे कोई लोकिक गुरु नहीं कहेंगे कि मैं तुमको साथ ले जाऊंगा ऐसे गुरु कभी देखा कभी सुना गुरु लोगों से तुम पूछ से हैं तुम सरीर छोड जाएंगे फिर क्या इन फॉलोवर्स को भी साथ ले जाएंगे ऐसे तो कभी कोई नहीं कहेंगा कि मैं फॉलोवर्स को साथ ले जाऊंगा यतो हो न सके कभी कोई कर न सके कि मैं तुम सब को निर्वान धाम वा मुक्ती धाम में ले जाऊंगा ऐसा प मैं तुमको ले जाऊंगा, मच्रो सद्रस्य सब जाते हैं, सत्यूग में तो मनुस्य थोड़े होते हैं, कल्यूग में तो डेर मनुस्य है, सरीर छोड़ बाकी आत्में हिसाब किताब चुक्तु कर चली जाएगी, भागना जरूर है, इतने मनुस्य रह न सके, तुम बच्चे अच्छे रिती जानते हो, अभी हमको जाना है घर, यह सरीर तो छोड़ना है, आप मुए मर गई दुनिया, अपने को सिर्फ आत्मा समझ बाप को याद करना है, यह पुराना चोला तो छोड़ना है, यह दुनिया भी पुरानी है, जैसे पुराने घर में प्यार होता रहता तो समझेंगे हमारे लिए बन रहा है, बुद्धी चली जाएगी नए घर की तरफ, इसमें यह बनाओ, यह करो, ममत्व सारा पुराने से मिटकर नए में जुट जाता है, वह हुई हद की बात, यह है बहत की दुनिया की बात, पुरानी दुनिया से और नई दुनिया में लगाना है जानते हैं ये पुरानी दुनिया तो खत्म हो जानी है नई दुनिया है स्वर्ग उसमें हम राजय पद पाते हैं जितना योग में रहेंगे, घ्यान की धारना करेंगे औरों को समझाएंगे, उतना खुसी का पारा चड़ेगा बड़ा भारी इम्तहान है हम स्वर्क का 21 जनम के लिए वर्सा पा रहे हैं सावकार बढ़ना तो अच्छा है ना बड़ी आयू मिली तो अच्छा है ना स्रस्टी चक्र को याद करेंगे जितना जो आप समान बनाएंगे उतना फाइदा है राजा बनना है तो प्रजा भी बनानी है प्रदशनी में इतने धेर आते हैं वह सारी प्रजा बनती जाएगी क्योंकि इस अविनासी ज्यान का विनास तो होता नहीं है बुद्धी में आज आएगा पवित्र बन पवित्र दुनिया का मालिक बनना है पुर्षा जास्ती करेंगे तो प्रजा में उस्पद पाएंगे नहीं तो कम कर दर्जे वाली प्रजा बनेंगे नंबर वार तो होते हैं ना राम राज्य की स्थापना हो रही है रावन राज्य का विनास हो जाएगा सत्यूग में तो होंगे ही देवताएं बाबा ने समझाया है याद की यात्रा से तुम सत्व प्रदान दुनिया के मालिक बनेंगे मालिक तो राजा प्रजा सब होते हैं प्रजा भी कहेगी भारत हमारा सबसे उचा है बरोबर भारत बहुत उच था, अभी थोड़ी है, था जरूर, अभी तो बिलकुल ही गरीब हो गया है प्राचिन भारत सबसे सावकार था, तुम जानते हो, बरोबर हम भारतवासी सबसे उच देवी देवता कुल के थे दूसरे कोई को देवता नहीं कहा जाता, अब तुम बच्या यह पढ़ती हो, फिर औरों को समझाना है, मनुस्यों को समझाना तो है न, तुमारे पास चित्र भी है, तुम सिद कर बतला सकते हो, इन्होंने यह पद कैसे पाया, अंगे अक्सरे तिथी तारिक सहित, तुम सिद कर सकते हो, अब फिर से यह पद पा रहे हैं, सिव बाबा से, उनका चित्र भी है, सिव है परमपिता परमात्मा, बाब कहते हैं, ब्रह्मा द्वारा तुमको योगबल से 21 जनम का वर्सा मिलता है, सुर्य वंसी देवी देवता, विस्नुपुरी के तुम मालिक बन सकते हो, स सुनती है, आत्मा ही धारन करती है, मूल बात तो है ही यह, चित्र तो सिव का दिखाते हैं, यह चित्र परमपिता परमात्मा सिव का है, ब्रह्मा विश्नु संकर है, सुक्स वतन के देवताएं, प्रजा पिता ब्रह्मा तो जरूर यहां चाहिए, प्रजा पिता ब्रह्मा क बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमार्या डेर है जब तक ब्रह्मा के बच्चे न बने तो ब्रामन न बने तो सिर बाबा से वर्षा कैसे लेंगे कुक की पैदाइस तो हो न सके माया सौरी गाया भी जाता है मुक वनसावली तुम कहेंगे हम प्रजा पिता ब्रह्मा की मुक वनसा वह गुरुओं के followers होते हैं, यहां तुम एक दो ही बाप, टीचर, सद्गुरु कहते हो, सो भी इनको नहीं कहते हो, निराकार सिव बाबा भी है, ज्यान का सागर है, स्रस्टि के आदी मध्य अंध का ज्यान देते हैं, टीचर भी वह निराकार है, जो साकार द्वारा ज्यान स सुनाते हैं, आत्मा ही बोलती है, आत्मा कहती है, मेरे सरीर को तंग मत करो, आत्मा दुखी होती है, तो समझानी दी जाती है, जबकि विनास सामने खड़ा है, पारलोकिक बाप आते ही है, अंत में सब को वापिस ले जाने, बाकी जो भी कुछ है, यह सब विनास होने का है, इसको कहा जाता है मृत्यों लोग, स्वर्ग तो यहां प्रत्वी पर होता है, देलवाडा मंदिर बना हुआ है, निच्छे तपस्या कर रहे हैं, उपर में हैं स्वर्ग, नहीं तो कहां दिखावें, उपर में देवताओं के चित्र दिखाएं हैं, वह भी होंगे तो यहां न समझाने की बड़ी युक्ति चाहिए, मंदिरों में जाकर समझाना चाहिए, यह सिव बाबा का यादगार है, जो सिव बाबा हमको पढ़ा रहा है, सिव है वास्तव में बिंदी, परंतु बिंदी की पूजा कैसे की जाए, फल फूल कैसे चड़ाय जाए, इसलिए बड़ा सादी वाले जट उनको पकड़ ले, ना इतना हजार सुर्य से तेजवाला है, कुछ भी नहीं, कोई-कोई भगत लोग भी आते हैं ना, कहते हैं बस हमको यह चेरा देखने में आता है, बाबा समझते हैं, उनको परंपिता परमात्मा का पूरा परिछे मिला नहीं है, अभी याद करना है, ऐसे समझ जब याद करें, तब विकर्म विनास हो, बाकी यह देखने में आता है, ऐसा दिखता है, वैसा दिखता, इसको फिर माया का विगन कहा जाता है, अभी तो खुसी में हैं, हमको बाप मिला है, बाप कहते हैं, कृस्न का सक्सातकार कर बहुत खुसी मे डांस आदी करते हैं परन्तु उनसे कोई सद्गती नहीं होती यह सक्साथकार तो अनायासी हो जाता है अगर अच्छी तरह से पढ़ेंगे नहीं तो प्रजा में चले जाएंगे सक्साथकार का भी फाइदा तो मिलना है ना भक्ती माग में बड़ी मैनत करते हैं तब सक्साथकार होता है यहाँ थोड़ी भी मैनत करते हैं तो सक्साथकार होता है लेकिन फाइदा कुछ नहीं क्रश्नपुरी में सादरन प्रजा आदी जाकर बनेंगे अभी तुम बच्छे जानते हो स्रिव बाबा हमको ये नौले सुना रहे है बाप का फर्मान है पवित्र जरूर बनना है परंतु कोई-कोई पवित्र भी रह नहीं सकते कभी पतित भी यहां छिपकर आ जाते हैं वह अपना ही नुकसान करते हैं अपने को ठखते हैं बाप को ठगने की बात ही नहीं, बाप से ठगी करके कोई पैसा लेना है क्या, सिव बाबा की स्रिमत पर काईदे सिर नहीं चलते हैं, तो क्या हाल होगा, समझा जाएगा, तकदिर में नहीं है, नहीं पढ़ते हैं, और ही औरों को दुख देते रहेंगे, तो एक तो बहुत जाए खानी पड़ेगी, और दूसरा फिर पद भी फ्रस्ट हो जाएगा, कोई भी काईदे के विरुद काम नहीं करना चाहिए, बाप तो समझाएंगे ना, कि तुमारी चलन ठीक नहीं है, बाप तो कमाई करने का रास्ता बताते हैं, फिर कोई करे न करे उसकी तकदिर, ब आपिस सांतिदाम तो जाना ही है, पद ब्रष्ट हो जाएगा, कुछ भी मिलेगा नहीं, आते तो बहुत है, परन्तु यहां तो बाप से वर्षा लेने की बात है, बच्चे कहते हैं, बाबा, हम तो स्वर्का सुर्यवंसी राजाई पद पाएंगे, राजयोग है ना, स्ट स्कोलर्शिप ली है, जितना जितना जैसा पैसा होगा, ऐसे ऐसे स्कोलर्शिप मिलेगी, यह माला बनी हुई है, स्कोलर्शिप वालों की वरद्धी होते होते हजारों बन जाते हैं, राजाई पद है स्कोलर्शिप, जो अच्छी रिति पढ़ाई पढ़ते हैं, वह यह जिस्मानी पढ़ाई का कोर्स पुरा कर फिर इस पढ़ाई में लग जाएगी इतना हीरे जैसा गायन बनाएंगी हम अपना सची कमाई कर 21 जन्मों के लिए वर्सा पाएगा कितना खुशी होती है जानते हैं यह वर्सा अब नहीं है कोई को तो जरा भी सौक नहीं है समझन का पुरानों को भी इतना सौक नहीं जितना नईों को है वंडर है न कहिंगे ड्रामा अनुसार तकदीर में नहीं है तो बगवान भी क्या करे टीचर तो पढ़ाते हैं न अच्छा अच्छा बाप दादा बोले मीठे मीठे सिकिल अदे बच्चों प्रती मात पिता बाप द अब दारना के लिए मुक्य सार है पहला पॉइंट अपनी कम्यों को छिपाना भी स्वयम को ठगना है इसलिए कभी भी अपने से ठगी नहीं करनी है दूसरा पॉइंट है अपनी उच तकदीर बनाने के लिए कोई भी काम काइदे की विरुद नहीं करना है पड़ाई का सौक रखना है आप समान बनाने की सेवा करनी है मीठे बाबा का मीठा वर्दान हर कदम फर्मान पर चलकर माया को कुर्बान कराने वाले सहज योगी भव विस्तार जो बच्चे हर कदम फर्मान पर चलते हैं उनके आगे सारी विस्व कुर्बान जाती है साथ साथ माया भी अपने वंस सहित गुर्बान हो जाती है पहले आप बाप पर कुर्बान हो जाओ तो माया आप पर कुर्बान जाएगी और अपने स्रिष्ट स्वमान मैं रहते हुए हर फर्मान पर चलते रहो तो जन्म जन्मांतर की मुश्किलचे छूट जाएंगे अब भी सहज योगी और भविश्य में सहज जीवन होगी तो ऐसी सहज जीवन बनाओ अब स्लोगन है स्व्यम के परिवर्तन से अन्या आत्मों का परिवर्तन करना ही जियदान देना है स्व्यम के परिवर्तन से अन्य आत्मों का परिवर्तन करना ही जियदान देना है अच्छा ओम सांती